सेकंड में find the equation of line pass parallel to x axis, मतलब जैसे ये x-axis है, ये वाई एक्सिस है और ये जेड एक्सिस है, एक्स वाई और ये जेड। हमारी लाइन जो है वो x-axis से पैरेलल ऐसा बोला गया है, एंड पासिंग थ्रू origin. अब देखो इसमें ये तो लिखा नहीं किस फॉर्मेट में लिखना है, तो दोनों ही लिख देंगे। पेपर में आप किसी एक में लिख देना, ठीक है। मैं दोनों लिख के इसलिए दिखा रहा हूँ आपको क्लियरिटी रहे। तो मैं चलो पहले कार्टेशियन फॉर्मेट लिखता हूँ, ठीक है, कार्टेशियन फॉर्म। तो कार्टेशियन फॉर्म क्या होता है लाइन का, x minus x one upon A, y minus y one upon B, z minus z one upon C. अगर आपको किसी भी लाइन की इक्वेशन निकालनी है तो दो चीजें चाहिए होती हैं, एक पॉइंट और एक डीआर। मतलब पॉइंट की बात करें तो origin से हमारी लाइन पास हो रही है, यानी जीरो जीरो है, तो x माइनस एक्स वन हमारा ये पॉइंट होता है, y माइनस वाई वन भी यहाँ पे जीरो और जेड वन भी यहाँ पे जीरो। बस अब हमें ए बी सी लाना है जो डायरेक्शन रेशियो है। अब हमारी जो लाइन है वो x-axis के पैरेलल है, तो direction ratio of line parallel to x axis क्या होता है ये समझ लेते हैं, पैरेलल टू x-axis. और याद रखना ये चीज बिल्कुल अच्छे से। देखो अगर लाइन हमारी x-axis के साथ पैरेलल है तो एंगल क्या बनेगा, एक्स का और इसका जीरो बनेगा, ठीक है, लाइन का। और आपको याद हो कि लाइन का अगर x-axis से एंगल जीरो तो डायरेक्शन कोसाइन क्या होता है, कॉस अल्फा यानी कॉस 90, सॉरी कॉस अल्फा यानी कॉस अल्फा, अल्फा जीरो, तो कॉस जीरो कितना होता है वन, तो एक डायरेक्शन रेशियो में पहला मिल जाएगा वन क्योंकि x-axis के साथ। इस लाइन का वाई एक्सिस के साथ एंगल कितना है 90, तो और कॉस 90 क्या होता है जीरो, तो यहां जीरो आ जाएगा। और एक्चुअल में जेड एक्सिस आपको तिरछी दिख रही है लेकिन अल्टीमेट जेड एक्सिस परपेंडिकुलर होती है, तो ये जेड और ये लाइन एक्स या फिर ये लाइन, ये एंगल 90 बना रहा है, कॉस 90 क्या होता है जीरो। तो आप याद रख लो इस तरीके से इस चीज को। तो ये जो डायरेक्शन रेशियो होते हैं पेपर में इतना एक्सप्लेन नहीं करना होता है कि x-axis के डायरेक्शन रेशियो हमने वन जीरो जीरो क्यों ले ली है, लेकिन आपको मैं तरीका बता दिया क्या कि आप ये समझ लो कि लाइन हमारी x-axis से पैरेलल है तो एंगल जीरो हो गया और कॉस जीरो क्या होता है वन होता है। तो जिसके पैरेलल बोला जाए उसको वन लेना है, बाकी सबको जीरो। अगर मान लो इसी क्वेश्चन में लिखा होता पैरेलल टू वाई एक्सिस, तो आप डायरेक्शन रेशियो क्या लेते जीरो वन जीरो। अगर लिखा होता direction parallel to line is parallel to Z axis तो जीरो जीरो वन। तो आप इस तरीके से करोगे, ठीक है, क्लियर है। बस अब ये डी आर मिल गया, डी आर मिल गया मतलब ए बी सी मिल गया, ठीक है। तो बस यहाँ पे वन लिख देंगे, यहाँ जीरो लिख देंगे और यहाँ जीरो लिख देंगे, तो बस यही आंसर होगा। और अगर आपको मान लो वेक्टर फॉर्म लिखना है, अगर आपको वेक्टर फॉर्म लिखना है तो क्या होता है, आर is equal to A plus lambda B. तो ए क्या होता है? पॉइंट का पोजीशन वेक्टर, तो ये पॉइंट है तो इसका पोजीशन वेक्टर क्या आ जाएगा? Zero I cap, zero J cap, zero K cap plus lambda B vector. B मतलब डायरेक्शन रेशियो, यानी ये one I cap, zero J cap, zero K cap, बस। तो दोनों ही फॉर्मेट लिख दिए, आप तो किसी एक में लिख दो चलेगा, ठीक है।